आपने शादी नहीं होने या शादी टूटने के पीछे की कई वजह सुनी होगी, लेकिन क्या आपने कभी ऐसा सुना है कि पानी के चलते किसी की शादी टूट गई हो या पानी के कारण किसी की शादी नहीं हो रही हो? छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले में एक गांव ऐसा भी है जहां पर पानी की समस्या के चलते गांव में कई सालों से शादी की शहनाई तक नहीं गूंजी है। पानी की महामारी ने यहां पर हाहाकार मचा दिया है। लोग घंटों लाइन लगकर अपने लिए पानी के लिए जद्दोजहद करते नजर आते हैं। आलम यह है कि अब ग्रामीणों ने सरकार से गुहार लगाई है कि उनकी पानी की आपूर्ति गंगरेल बांध से पूरी की जाए। जय जोहार साथियों, आप देख रहे हैं chhattisgarh tak, मैं हूं आपके साथ पूजा शर्मा। जिस गांव के बारे में मैं आपको बता रही हूं वो है धमतरी जिले का मोहलाई गांव, जहां पर बीते कई सालों से लोग पानी के लिए तरस रहे हैं। आलम यह है कि यहां पर किसी की शादी नहीं हो पा रही है, सिर्फ इसलिए क्योंकि इस गांव में पानी का महासंकट छाया हुआ है। लोग पानी के लिए काफी जद्दोजहद करते नजर आते हैं। एक टैंकर आता है पानी भर के, और जिससे पानी भरने के लिए लोगों की लंबी कतारें यहाँ पर लग जाती हैं। अगर इस गांव में किसी की शादी भी फिक्स होती है और अगर लड़की वाले इस गांव में आते हैं लड़के के घर को देखने के लिए, और यहाँ का जब दृश्य देखते हैं कि लोग साइकिलों में, गाड़ियों में पानी भर भर कर लेकर आ रहे हैं, तो वो शादी करने से मना कर देते हैं, ये कहते हुए कि आपका गाँव पानी के महासंकट से जूझ रहा है। अब इस गांव में पिछले तीस सालों से शादी की गूंज भी सुनाई नहीं दी। लोग लगातार पानी की समस्या से यहां पर जूझ रहे हैं। आइए आपको सुनाते हैं कि इस पूरे विषय को लेकर गांव के उप सरपंच का क्या कुछ कहना है।
ये समस्या तो तीस साल हो गया सर।
हम्म,
इसमें विशेष समस्या आ रहा है, यहाँ जल स्तर है पूरा सूख चुका है।
जी।
इसके वजह से ना पानी के भारी समस्या हो रहा है सर।
हम्म,
अभी टैंकर के माध्यम से पानी सप्लाई किया जा रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म। गांव में नल जल योजना है वो?
नल जल योजना है सर, लेकिन जल स्तर कम होने के कारण ना टंकी बना हुआ है, उसमें पानी भी सप्लाई नहीं हो पा रहा है।
हाँ हाँ। हम्म, तो कितना परेशानी आते हैं?
बहुत ज़्यादा ही परेशानी है सर।
लोग सुबह से ये पानी में लगे रहते हैं।
जी, सुबह से पानी की लंबी कतारें लगी रहती हैं।
अच्छा, शादी की क्या स्थिति है मतलब यहाँ पर?
हाँ, यहाँ भैया पानी की समस्या की वजह से शादी भी नहीं हो पा रहा है।
हाँ हाँ।
लड़की देखने के लिए कहीं जाते हैं तो बोलते हैं कि लड़की देने के लिए भी इनकार करते हैं लोग।
हाँ हाँ। क्या वजह पर?
क्या है कि यहाँ पानी की समस्या है इस गांव में।
हाँ हाँ।
हाँ, डब्बा से साइकिल में लाकर पानी लाना पड़ता है, इस वजह से लड़की देने के लिए भी इनकार करते हैं लोग।
हम्म हम्म। अ, इसमें भी दिक्कत आती है।
इसमें भी दिक्कत है सर।
हाँ।
इस वजह से इस, इस वर्ष ना एक भी शादी नहीं हो पा रहा है सर।
हम्म हम्म। लगभग सभी जगह लड़की देखने के लिए गए थे।
जी, जाते हैं सर लड़की देखने के लिए तो बोलते हैं कि अरे यार उस गांव में पानी की समस्या है, हमारे बेटी को देंगे तो पानी डोहारने के लिए थोड़ी आएगी, ऐसे वैसे।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
हम्म।
ये सब परेशानियाँ हुई है।
हाँ, तो समस्या का हल के लिए?
समस्या के हल के लिए हम लोग शासन प्रशासन से यही चाहते हैं कि गंगरेल बांध से यदि कुछ पानी दिया जाए।
हाँ।
क्या है कि गंगरेल नज़दीक है, यदि पाइप कनेक्शन के माध्यम से गंगरेल से कुछ योजना शासन प्रशासन के जरिए से किया जाए तो कुछ बहाल हो सकता है।
हाँ।
तो जैसा कि आपने सुना कि उप सरपंच ने इस गांव में पानी की समस्या के बारे में जानकारी दी, इसी तरह गांव के लोगों का भी कहना है कि पानी नहीं होने के कारण उन्हें काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। पानी के अकाल ने उनके व्यक्तिगत जीवन पर कब्जा जमा लिया है, यानी कि उन्हें काम धाम छोड़कर पानी के लिए जूझना पड़ता है। बता दें इस गांव में करीब आठ सौ की आबादी है, जहां के लोग पानी की समस्या से कई सालों से जूझ रहे हैं, लेकिन उनकी समस्या का अब तक कोई समाधान नहीं हो पा रहा है। थके हारे ग्रामीण जो है वो प्रशासन से मदद की गुहार लगा रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि अगर इसी तरह पानी की समस्या चलती रही तो एक दिन ऐसा आएगा जब ये पूरा गांव बिना पानी के सूना हो जाएगा और लोग यहाँ पर तड़प तड़प कर मरने भी लगेंगे। इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि यहाँ पर जो सरकार की नल जल योजना है वो भी पूरी तरह फ्लॉप होती नजर आ रही है। नल तो लग गए हैं लेकिन वो केवल सौ पीस के लिए है, उस नल से पानी नहीं आता। ग्रामीणों को ये उम्मीद है कि जिस तरह से यहाँ पर पानी की समस्या है और उन्होंने शासन से गुहार लगाई है कि पास में ही गंगरेल बांध है, वहां से उन्हें पानी की आपूर्ति कर दी जाए। आइए सुनाते हैं आपको ग्रामीण क्या कुछ कह रहे हैं।
पानी की तो बहुत ही समस्या है, बूंद बूंद के लिए तरस रहे हैं यहाँ पर, ठीक है।
हम्म हम्म
और यहाँ का जल स्तर बहुत ही ना नीचे स्तर पर है।
हम्म
और यहाँ जब भी गाड़ी हम लोग जाते, कल भी गए थे शासन के पास, तो वो लोग भी आश्वासन दिए, आश्वासन दे रहे हैं, लेकिन काम ठीक से नहीं हो रहा है।
हम्म
और जब भी गाड़ी वगैरह आते हैं सरकारी गाड़ी ना, तो वो लोग क्या करते हैं, तीन सौ फीट में खन देते हैं।
हम्म
और यहाँ का जो जल जल स्तर है वो है करीब छः सौ सात सौ फीट में निकलता है पानी, तो इससे कहाँ हो पाएगा।
हम्म हम्म
और इससे में तो सबसे अच्छा सुविधा ये है कि आप लोग गंगरेल से लाएंगे, यहाँ गंगरेल से बहुत दूरी कम है, पाँच छः किलोमीटर है, उनसे लाओगे तो पूरा ये जल स्तर भी अच्छा हो जाएगा और जो सभी लोगों को पानी भी पर्याप्त मात्रा में मिल जाएगा सर।
हम्म हम्म बहुत समस्या।
बहुत समस्या है सर यहाँ तो ना, काम के लिए भी ना दो तीन घंटा अगर काम पानी भरते रहोगे तो काम में भी नहीं जाते बहुत से, और बच्चे लोग भी ना पढ़ाई लिखाई भी अच्छे से नहीं कर पाते, सभी उनको सुबह सुबह से लोग भीड़ जाते हैं पानी के लिए, डब्बा वो करते हैं, डब्बा से लाते हैं, साइकिल से डोहारते हैं तो।
हम्म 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 हम्म।
जी सर।
तो यहाँ शादी नहीं होने के कारण।
नहीं हो रहा है बिल्कुल शादी अभी तो बिल्कुल ही नहीं है, बस मंगनी हुआ एक दो को है, बाकी तो कैंसिल कर दिए हैं।
हम्म
और मैं भी, मेरा भी वो है शादी, लेकिन मेरा बहुत मेरे को बाल देते हैं पत्नी कि आपके गांव में ऐसा ऐसा है ऐसे करके, तो क्या करोगे अब हो गया तो।
हम्म
तो मैं शासन ही चाहता हूँ कि इसके ऊपर बहुत विशेष ध्यान दिया जाए।
हम्म
जी सर, जिससे हमारे जो भविष्य है उसके सुधार सके, बच्चे लोग भी उसका पढ़ाई भी हो सके, और मजदूर भी है अभी मरेगा काम में चल उधर भी मतलब तड़फड़ी रहता है, ढाई सौ दो सौ लेबर चलते हैं, उसके लिए भी वो टैंकर से ला रहे हैं, उनके लिए पूर्ति नहीं हो पाते हैं।
हम्म हम्म
इधर गाँव की तरफ लाओगे कि काम की तरफ देखो, ये बहुत समस्या है सर यहाँ।
हम्म। शासन से क्या उम्मीद करते
शासन से ही उम्मीद है हम लोग कर रहे हैं, कल भी गए थे उससे भी बात हुआ है, तो वो लोग भी बोलते हैं देंगे देंगे, लेकिन अगर दिया जाएगा तो पानी का नया बोर खनन हो, अगर बोर नहीं खना सकते हैं तो गंगरेल से भी पानी लाया जाए, जिससे पर्याप्त पानी मिल सके सभी को।
हैं?
इसके अलावा कुछ ग्रामीणों से और बातचीत की तो उन्होंने कहा कि उनके व्यक्तिगत जीवन में इसका काफी ज्यादा असर हो रहा है। यानी कि पत्नियों से उन्हें ताने तक सुनने पड़ रहे हैं कि हम कैसे घर में शादी होकर चले आए। यानी कि आप देखिए कि एक पानी जी का जंजाल बना हुआ है। अब तीस साल से इस गांव में सहनाई तो नहीं गूंजी, लेकिन जिनकी शादी हो चुकी है वो भी अब केवल पानी के वजह से आपसी कलह के शिकार हो रहे हैं। पति पत्नी के बीच यहाँ पर झगड़े हो जा रहे हैं पानी की वजह से। लोग अपने काम को छोड़कर जब गांव में एक टैंकर आता है तो लंबी लाइन लगाकर यहाँ पर पानी के लिए अपनी बारी का इंतजार करते नजर आते हैं। आइए सुनाते हैं ग्रामीण और क्या कुछ कहते हैं।
आते आपके गांव में?
पानी की बहुत समस्या है सर, यहाँ बहुत दिक्कत है, पानी वानी नहीं निकले, अब बड़ा का नल है तो भी से और बहुत समस्या है भी पानी की।
हाँ, कैसे टाइप का समस्या? हाँ, तो फिर पानी भरे बर कैसे करते हो आप मन?
पानी भरे बर हमन साइकिल में जाथन पानी लाए बर, लेकिन अब्बड़ भीड़ रथे, एक खेप मिलथे दो खेप मिलथे, फिर ऊपर से ज़्यादा नहीं मिले पानी।
हाँ हाँ हाँ, तभी टैंकर आए तभी टैंकर के माध्यम से पानी भरा तो।
हाँ अभी अभी आए है टैंकर है तो अभी टैंकर के माध्यम से पानी भरा था, लेकिन उनमें ज़्यादा पानी नहीं मिले, एक दो खेप बस मिलथे, ओकर बाद में नहीं मिले।
हाँ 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 हाँ, कितना समय तक आते हैं टैंकर है? सुबह शाम?
सुबह शाम आथे,
हाँ हाँ
एक बार बस आथे।
हाँ हाँ, तो फिर दिन भर पानी भरते हो, फिर काम वाम कैसे करते हो आप मन?
दिन भर पानी में निकल जाथे भाई समय, हाँ पानी भरे में। यहाँ काम वाम कुछ नहीं हो, पानी भरे में समय निकल जाती है, बहुत दिक्कत है सर यहाँ पानी की।
वहीं इस पूरे मामले को लेकर जो कलेक्टर हैं नम्रता गांधी, उन्होंने क्या कुछ कहा ये भी सुन लीजिए।
पानी की समस्या पूरे ज़िले में बनी हुई है और लगातार जो कृषि के रूप में सेकंड फसल धान की ली जा रही है, जिसमें बोरवेल लगातार चलते रहते हैं, उसकी वजह से जो भूमि के नीचे वाला पानी है उसका बहुत ज़्यादा दोहन हो रहा है। तो मैं सभी से यही अनुरोध कर रही हूँ कि दूसरी फसल लीजिए, पर उसमें दलहन तिलहन लीजिए जिसमें पानी की खपत कम हो और भूजल को हम संरक्षित कर पाएँ। मोहलाई के बारे में वहाँ का जो स्ट्राटा है, जियो जियो मॉर्फोलॉजी जो है वो ऐसी नहीं है कि वहाँ पानी रोक पाए। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि ऐसी संरचनाएं बनाएं जहाँ पे जब बारिश हो तभी अपन पानी इकट्ठा करके उसको सुरक्षित कर लें। पर ये सभी जगहों के लिए है कि हम पानी को ज़्यादा से ज़्यादा बचाने की कोशिश करें,
नल जल योजना है वो भी बंद पड़ रहे हैं उसको,
क्योंकि भूजल में अगर पानी नहीं होगा तो अपन कितनी भी योजना बना ले वो पानी कहाँ से ले पाएंगे। तो सबसे अनुरोध यही है कि भूजल का दोहन ना करें।
बहरहाल गर्मी में जल संकट जो है वो काफी ज्यादा देखने और सुनने को मिलता है, लेकिन मोहलाई ग्राम में किसी मौसम में ऐसा नहीं होता जब यहाँ का यहाँ पानी की संकट नहीं होती है। अब इसका असर सीधे तौर पर शादी विवाह पर भी देखने को मिल रहा है। गांव के आसपास के जगहों में यानी कि धमतरी जिले के विभिन्न इलाकों में शादी की शहनाई सुनाई दे रही है, लेकिन एक गांव ये भी है मोहलाई जहां पर शादी की गूंज, शादी की शहनाई की गूंज तक देखने को नहीं मिल रही है। बहरहाल अब देखने वाली बात ये होगी कि शासन प्रशासन गांव वालों की इस समस्या का समाधान कब तक करते हैं। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। ये जानकारी आप तक धमतरी से पहुंचाई हमारे सहयोगी देवेंद्र मिश्र ने। छत्तीसगढ़ से जुड़े ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए chhattisgarh tak और मुझे दीजिए इजाजत। जय जोहार, नमस्कार।